बागी 3 से जुड़ी किस बड़ी खबर का किया गया है एलान और क्यूं होगी ये फिल्म ब्लॉंक बस्टर हेलो दोस्तो बॉलिग्राद स्टूडियो से मैं हूं सानिया सैफी दोस्तो वोर के सफलता के बाद अब टाइगर श्रॉफ का पूरा फोकस अपनी अगली फिल्म बागी 3 पर है ये टाइगर श्रॉफ की इस फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म है और इसके बारे में बात करते हुए टाइगर श्रॉफ ने वादा किया है कि इस बार फिल्म में तीन गुना एक्शन मिलेगा गौर्तुलम है कि बागी 3 आज के नए स्टार्स की इकलोती सफल फ्रेंचाइजी है और ये कारण है कि टाइगर श्रॉफ को इस समय का सबसे सफल अक्शन स्टार माना जाता है इस वक्शन सीन्स को लेकर एक बड़ी जानकारी सामने आई है जिसको सुनकर टाइगर श्रॉफ के फैन्स जरूर चौंग जाएंगे पता चला है कि फिल्म में टाइगर श्रॉफ करीब 40-50 गुंडों से एक साथ लड़ते हुए नजर आने वाले हैं तो वहीं पूरी फिल्म में करीब 400 गाड़ियां ब्लास्ट कर दी जाएंगी इस खबर के सामने आने के बाद ये काफी ज्यादा वाइरल हो रही है और टाइगर के फैन्स खुश हो रहे हैं बता दें कि फिल्म का एलान तब ही हो गया था जब फिल्म बागी 2 रिलीज हुई थी जिस तरह से इस फिल्म को लेकर लोग टाइगर को पसंद कर रहे हैं लगता है ये सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी साबित होने वाली है वैसे भी रितिक रोशन के साथ वार में भिड़ने के बाद टाइगर श्रॉफ की फैन फॉलिएंग में और भी जबरदस्त इज़ाफा हो चुका है ऐसे में फैन्स को बेसबरी से बागी 3 का इंतिसार है फिल्म के एक्शन और स्टन्स पर खासा ध्यान दिया जा रहा है और फिल्म में इस बार टाइगर श्रॉफ के साथ कंधे से कंधा मिला कर श्रद्ध कपूर भी एक्शन करती हुई नजर आएंगी हाल ही में टाइगर की वार और श्रद्ध की साहो दोनों नहीं बॉक्स ओफिस पर तबाही मचाई है दोस्तों इस फिल्म से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए जुड़े रही है बॉलिग्राथ स्टूडियो से इस फिल्म से जुड़ी काफी सारी इंफोर्मेशन हमारे चैनल पर अवैलेबल है लेकिन अगर आपका कोई नया सवाल है तो वो आप पूछ सकते हैं नीचे कॉमेंट सेक्शन में मैं हुसानिया सेफी जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ लेकिन तब तक प्यार बाढ़ते रहिए